आप लोगों को पता होगा कि हमारे देश की कुल जनसंख्या का बहत्तर दशमलव दो प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। आप कह सकते हैं कि अधिकतर जनसंख्या हमारी गांव में रहती है। और आप सभी लोग ये भी जान रहे होंगे कि जो कोरोना महामारी है अब एक गांव में भी फैलने लगी है। और आप ये भी जानते हैं और दुनिया जानती है कि गांव में जो स्वास्थ्य व्यवस्था है उसकी क्या हालत है, हॉस्पिटल्स हैं या नहीं है, ये भी एक आप कहिए कि विडंबना ही कह सकते हैं आप लोग। और गांव में अगर फैल गया है तो ये चिंता का कारण भी बन जाता है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में लोग एक दूसरे से एक तरह से भावनाओं, भावनात्मक रूप से भी जुड़े रहते हैं और वैसे भी आप देखते हैं कि एक दूसरे से जुड़ाव रखते हैं। अभी तक जब तक कि कोरोना गांव में नहीं पहुंचा था बहुत शांति थी, एक तरह से चिंता की कोई ज़्यादा बात भी नहीं थी, लेकिन अब ये भी एक चिंता का कारण बनता जा रहा है। और गांव में आप समझिए कि शिक्षा का भी अभाव है और लोग आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति बन सकती है। मदद के लिए भी कम ही लोग मिलेंगे, ऑक्सीजन हो या वैक्सीनेशन की व्यवस्था हो और भी कोई आप कहिए कि दवाएं हो, सब कुछ की कमी है। हॉस्पिटल कोई अच्छे नहीं है। यहाँ वही हाल है कि कर्म मतलब कर्म किसी और ने किए, उसका भुगतान कोई और कर रहा है। कि आप सोचिए कि कोई बाहर से लाया कोरोना, कोई ग्रामीण क्षेत्र का तो कोई व्यक्ति गया नहीं हुआ था, फिर वो लाया, उससे आप समझिए कि पूरे भारत में तबाही मचा के रख दी हुई है। खैर छोड़िए, आप अगर गांव में रहते हैं तो आप भी जागरूक करते रहिए, क्योंकि रोक पाना बड़ा मुश्किल भी है गांव में अगर फैल चुका है। और फैल क्या चुका है, फैल चुका है, तो आप अपनी सेफ्टी हमेशा बनाए रखिए, ठीक है। ग्रामीण इलाकों में तेजी से फैलती महामारी ने चिंता और बढ़ा दी है। रिपोर्टों, रिपोर्टें बता रही हैं कई कि अब ग्रामीण इलाकों में संक्रमण पैर पसार चुका है और जितने मामले आ रहे हैं उसमें आप देखेंगे लगभग आधे मामले ग्रामीण इलाकों से हैं। पहले आप देखते थे कि केवल शहर, शहरों से ही आते थे, कम से कम एक, एक चिंता का कारण तो नहीं था ये। लेकिन आप देखेंगे मौतों का आंकड़ा शहरों के मुकाबले चार गुना ज़्यादा है। गांव में मौत ज़्यादा हो रही है। क्यों हो रही है कि स्वास्थ्य व्यवस्था की स्थिति बिल्कुल धुल मिलाई हुई है, एक तरह से बिगड़ी हुई है, ठीक है। आप देखिए दिल्ली की तुलना आप लोग किसी एक गांव से कर लीजिए, दिल्ली में आप देख सकते हैं कि स्वास्थ्य व्यवस्था काफ़ी अच्छी है और किसी गांव में जाकर देखिए आप लोग, ठीक है। और यह अंदाज़ा लगा पाना मुश्किल नहीं है कि गांव में हालात किस तेज़ी से बिगड़ रहे हैं। और यह कहना भी सही नहीं होगा कि यह सब अचानक हुआ है या सरकारों को इसका अंदेशा पहले से नहीं रहा होगा। कई जगह आपने देखा है कि स्थानीय चुनाव भी हुए हैं तो उसमें काफ़ी भीड़ इकट्ठी हुई है, उससे भी काफ़ी एक तरह से कोरोना फैला हुआ है गांव में, ठीक है। विशेषज्ञ हमेशा चेतावनी देते रहे हैं और इनका कहना था कि ग्रामीण इलाकों में संक्रमण फैलना कहीं ज़्यादा बड़ा खतरा साबित होगा, क्योंकि हम लोग शहरों में कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में फैल जाए तो बड़ा मुश्किल होगा कंट्रोल कर पाना। पर जिस तरह से आप देखेंगे गांव को लेकर हर स्तर पर अनदेखी और लापरवाही होती रही है, उसी का नतीजा है कि अब वहां हालात बदतर हो रहे हैं। और अभी मुश्किल यह है कि सरकार, सरकारें शहरों में मचे हाहाकार से निपट पाने में लाचार हैं। ऐसे में बड़ा सवाल ये भी उठता है कि गांव में संक्रमण फैल को फैलने से कैसे रोका जाए। और आप समझ सकते हैं कि जो स्थानीय नेता होते हैं आपके, उनकी क्या स्थिति है ये आप बेहतर समझ सकते हैं। आपके सरपंच के पास कितना भी फंड आ जाए उसमें से आधा तो उन्हीं के पेट के लिए होता है, तो ये भी मुसीबत बनी हुई है। तो फिलहाल किसी भी तरह से आप लोग सुरक्षित रखिए अपने आप को। दूसरी लहर की मार, मार ने स्वास्थ्य सेवाओं की हकीकत उजागर कर दी है और कमोबेश सभी राज्यों में हालात एक जैसे ही हैं और अस्पतालों में मरीजों से अटे पड़े हुए हैं, यानी कि भरे पड़े हुए हैं। आप देखें ऑक्सीजन हो, बिस्तर हो, दवाइयाँ हो, ज़रूरी चीज़ें हैं, इनके सबके लाले भी पड़े हुए हैं। और आप देखिए कि काफ़ी पावरफुल कई व्यक्तियों को ऑक्सीजन या सिलेंडर या बेड की व्यवस्था नहीं हो पा रही है। तो हम और आप जैसे आम आदमी के लिए क्या व्यवस्था, क्या स्थिति होगी आप जानते भी हैं, ठीक है। और बड़ी संख्या में लोग मारे भी जा रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। दिल्ली में लोगों को किन दर्दनाक परिस्थितियों से दो चार होना पड़ रहा है ये आप और पूरी दुनिया देख रही है। ऐसे गांव में संक्रमण के हालात से लोग और सरकारें कैसे निपटेंगी कोई नहीं जानता है, और ना ही कोई किसी की जानने में इसकी रुचि है हमारे नेताओं की, ना ही कोई रणनीति बनाई जा रही है और ना बनी हुई है। अगर बनी होती तो हम लोग काफ़ी कंट्रोल कर चुके होते, क्योंकि आपने देखा है कि जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप चुनाव हारते हैं, बाइडन साहब चुनाव जीतते हैं राष्ट्रपति का, उनका सबसे पहले प्राथमिकता रही है कोरोना से निपटने में। इसीलिए आप देखते हैं कि जिस देश में सबसे ज़्यादा बुरी स्थिति बनी हुई थी, आज वहाँ कंट्रोल कर लिया गया है।
एक कारण वहाँ रणनीति का भी बहुत बड़ा कारण रहा है नेताओं की। और हमारे यहाँ के नेताओं को आप समझिए कि राजगद्दी, चुनाव जीतना ही सब कुछ है, उसका परिणाम भी सामने ही है। और याद रखिए, इससे कोई सीख नहीं लेता है, जनता कभी सीख नहीं लेती है। अगली बार फिर भले सिलेंडर मिले या ना मिले, मौत हो हमारे, हमारी ना हो, लेकिन हम लोग अंधभक्ति पर ही वोट देंगे, धर्म के नाम पर ही वोट देंगे। देते रहिए खिराल। हालात की गंभीरता से चिंतित इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से पूछा है कि गांव में महामारी से वह कैसे निपटेगी। चलिए, कम से कम हमारे जो भी न्यायालय हैं ये काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं और कम से कम ये जागे, लेकिन लेट जागे, लेकिन जागे तो कम से कम। और आप देख रहे हैं सरकारों को काफ़ी डांट भी लगा रहे हैं और आपने देखा है कि उन्हें सरकारों पर भरोसा भी नहीं है कि वो कंट्रोल कर पाएंगे, इसलिए कई रणनीतियां आपके न्यायालय भी बना रहे हैं। ठीक है, सामान्य दिनों में भी छोटी छोटी मोटी बीमारियों के इलाज के लिए ग्रामीणों को शहरों के धक्के खाने पड़ते हैं। और कई गांव आप लोगों को देखने को मिलेगा कि वहां कई किलोमीटर दूर तक हॉस्पिटल्स नहीं है। ऑक्सीजन और आप इस तरह की व्यवस्थाओं की छोड़िए, नॉर्मल ही हॉस्पिटल नहीं है। ठीक है, कहने की सर, कहने को सरकारी रिकॉर्ड में प्राथमिक चिकित्सा केंद्र और सामुदायिक चिकित्सा केंद्र है, पर इलाज की बुनियादी सुविधाएं नहीं है। आप सब सोचिए, कई डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिला में भी व्यवस्थाएं नहीं है, तो गांव की स्थिति छोड़िए। मध्य प्रदेश में ग्रामीण आबादी सवा पाँच करोड़ के आसपास है। एमपी देखते हैं ना आप लोग, उसी की बात कर रहा हूँ। जबकि ग्रामीण इलाकों में आईसीयू, आईसीयू बिस्तरों की संख्या मात्र इक्यावन और ऑक्सीजन बिस्तरों की संख्या तीन सौ अड़तीस है। आप समझ सकते हैं क्या व्यवस्था है। राजस्थान में कुल संक्रमण के मामलों में चालीस फीसद मामले गांव से आए हैं और जबकि राज्य के ग्रामीण इलाकों में ऑक्सीजन बिस्तरों की संख्या तीन हजार भी नहीं है। और गुजरात में आप देखेंगे, गुजरात हो या पश्चिम बंगाल हो, आंध्र प्रदेश हो या महाराष्ट्र हो, इन सभी ज़्यादातर राज्यों की हालत कमोबेश एक ही जैसी बनी हुई है और ग्रामीण आबादी के मुकाबले चिकित्सा सुविधाएं नहीं के बराबर हैं। और इसका एक कारण ग्रामीण क्षेत्रों का सरकारों की प्राथमिकता नहीं होना भी माना जा सकता है। और आप सभी ये लोग ये भी जानते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि गांव को महामारी की मार से बचा पाना संभव नहीं था। सब कुछ हमारे कंट्रोल में बना हुआ था। उस समय भी आपने देखा होगा, कई बार हम लोगों ने भी बात की हुई थी कि अगर सभी व्यवस्थाएं अपने सिस्टम्स अपने हिसाब से काम करते, अपना कर्तव्य निभाते, तो हम लोग बहुत पहले ये जंग जीत चुके होते। मैं कहता हूं सरपंच से लेकर स्थानीय सरपंच, ये स्थानीय पंचायतों की व्यवस्था क्यों की गई थी? इसीलिए कि आपके गांव में क्या समस्या है, उसका समाधान किस तरह से हो सकता है, ये आपके सरपंच बेहतर जानते हैं, ना कि आपका विधायक, ना ही आपका लोकसभा सदस्य। लेकिन ये अलग बात है कि आज के सरपंच की भी स्थिति देख लीजिए आप लोग, और उसकी क्या, उसकी क्या जनता की भी स्थिति देख लीजिए।
सरकारें थोड़ी भी सजग होती तो समय रहते गांव के चिकित्सा तंत्र को ठीक किया जा सकता था और इसके हालात बिगड़ने से बच जाते। लेकिन हैरत की है कि दूसरी लहर में ही चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा चुनाव कराए गए और एक उत्तर प्रदेश में आप देखते हैं कि स्थानीय पंचायत चुनाव करवाए गए। और केंद्र से लेकर राज्य सरकारों, चुनाव और किसी भी राजनीतिक दल ने इस चुनावों टालने की इच्छा या जरूरत या फिर साहस नहीं दिखाया। और आप समझिए कि जो ड्यूटी कर रहे थे इनकी भी एक बहुत बड़ी संख्या में डेथ हुई है। तो आप समझ सकते हैं कि सरकारी नौकरी करने वालों को भी काफ़ी खतरा है। मैं कहता हूं उन्हें आप लोगों से ज़्यादा खतरा है जो आप घर में बैठे होंगे। इसका नतीजा आज इन प्रदेशों के ग्रामीण इलाकों में कोरोना के महाविस्फोटक के रूप में देखने को मिल रहा है। और क्या इस बात से कोई इनकार कर सकता है कि राज्यों के पास ग्रामीण इलाकों में जांच से लेकर इलाज तक का पर्याप्त तंत्र नहीं है और सब शहरों के भरो सब शहरों के भरोसे हैं। ऐसे में सरकारें कैसे रोजाना हजारों लोगों को मरने से बचा पाएंगे। और कई आप रिपोर्ट भी देख रहे होंगे कि आने वाले समय में एक बहुत बड़ी जनसंख्या में लोग भारत में मारे जाएंगे इस कोरोना से। तो ये चेतावनी दी जा रही है। पहली बार चेतावनी दी गई थी तब भी हम लोगों ने कुछ सीख नहीं ली थी और अभी भी हमारे डॉक्टर भी भी कई बार चेतावनी दे रहे हैं, उससे भी हम लोग काफ़ी सजग नहीं है और ना ही हम लोग सीख ले रहे हैं। फिर बोल रहा हूँ कि अगर आप गांव में भी रहते हैं तो कम से कम अपनी सुरक्षा बनाए रखिए, मास्क लगाए रखिए कहीं निकल रहे हैं, और मास्क ना हो तो मैं तो कहता हूँ तौलिया ही बांधे रखिए कम से कम मुँह पर, और लोगों से थोड़ा दूर ही बनाए रखिए। और गांव की तरफ तो आप देखते होंगे काढ़ा वाड़ा की ये सुविधा बड़ी अच्छी मिलती है, गिलोय सुने होंगे आप लोग गांव में, तो उसे भी आप लोग काढ़ा बनाते रहिए, पीते रहिए और अपने आप को सुरक्षित बनाए रखिए। शायद आप अनुभव ना कर पा रहे हो, लेकिन हकीकत में देश की स्थिति, लोगों की स्थिति बहुत बुरी बनी हुई है, चिंताजनक है। और वो कहते हैं ना कि खतरे से ऊपर निकल गई है। खतरा तक पहुंचना एक अलग बात होती है, लेकिन खतरे से अलग पहुंच चुके हैं। और वैसे भी आप लोग, मुझे लगता है कि अब आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है, स्मार्टफोन है, नेट है, तो आप देश दुनिया की खबर जान भी रहे होंगे, तब भी आप लोगों को सजग रहना चाहिए। ठीक है, ऊपर वाले से दुआ करिए कि मैं कहता हूँ हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत ही ना पड़े कभी आपको, और फिलहाल अभी तो पड़े ही ना।